Hi guys, welcome back to another video. आज हम बात करने वाले हैं दो ऐसे कैमरास के बारे में जो मिररलेस सेगमेंट में अभी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुए पड़े हैं। 2021 में इन दोनों कैमरास की सबसे ज़्यादा डिमांड हुई पड़ी है और एक बिगिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से यही कैमरा सबसे ज़्यादा माइंड में आता है। तो आज हम बात करने वाले हैं कैनन के M50 Mark II और सोनी के a6400 के बारे में। इन दोनों का कंपैरिजन करने वाले हैं, इनके स्पेसिफिकेशंस, प्राइस और बाकी सारे फीचर्स को ध्यान में रखते हुए ये देखेंगे कि दोनों में से कौन सा कैमरा बढ़िया, कौन सा आपको लेना चाहिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं इस वीडियो को शुरू और देखते हैं दोनों में से कौन सा कैमरा बेस्ट है।
जानिए फोटोग्राफी और वीडियो प्रोडक्शन से रिलेटेड हर एक बात। Watch, learn, enjoy.
तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं दोनों कैमरास की स्पेसिफिकेशन की। तो कैनन के M50 Mark II में आपको मिलता है 24 मेगापिक्सल का कैमरा और ISO power की बात करें तो ISO हमें देखने को मिलता है 100 से लेके 25,600 तक, यानी कि ISO जिससे आप लाइट एम्पलीफाई कर सकते हैं, लो लाइट सिचुएशन में सबसे ज़्यादा काम आता है। तो उस चीज़ में गाइस आपको ISO 100 से लेके 25,600 तक बूस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है M50 Mark II में। इसके अलावा कैनन जो है, कैनन का M50 Mark II जो है वो जो माउंट सपोर्ट करता है वो करता है E, F और M, यानी कि आप एडेप्टर लगाकर कैनन के EF जो लेंसेज है वो भी इस पे माउंट कर सकते हैं। इसके अलावा इमेज स्टेबलाइजेशन की बात करें तो डिजिटल इमेज स्टेबलाइजेशन आपको कैनन के M50 Mark II में देखने को मिल जाता है। इन सब के अलावा गाइज अगर हम फोकस पॉइंट्स की बात करें तो 143 आपको फोकस पॉइंट्स देखने को मिलते हैं, यानी कि 143 डॉट्स आपको M50 Mark II की LCD screen या फिर इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर में देखने को मिलेगी, जिसकी मदद से जो है आप अपने सब्जेक्ट पर फोकस करवा पाएंगे। तो वो भी काफ़ी काम किया और 143 ऑलमोस्ट पूरी स्क्रीन कवर कर देता है। मैं खुद अभी M50 Mark II use करता हूँ और जब मैं इसे फोकस करवाता हूँ तो काफ़ी हद तक बढ़िया फोकस कर देता है, मुझे कोई भी फोकस में इशू देखने को नहीं मिलता। अगर गाइज हम एक नॉर्मल DSLR की बात करें तो उसमें 43 या फिर इसके आसपास जो है हमें फोकस पॉइंट देखने को मिलते हैं, बट इस कैमरा में 143 यानी कि मोर देन इनफ है, आपका काम ईजिली हो जाएगा। इसके अलावा गाइज अगर मैं बात करूँ डिजाइन की तो काफ़ी लाइट वेट है, हैंडी है। अगर आप DSLR से कैनन के M50 Mark II पर शिफ्ट होना चाह रहे हैं तो काफ़ी मजा आ जाएगा आपको, क्योंकि बहुत लाइट वेट है और ऑलमोस्ट जो है DSLR जैसा आपको फील इसमें नहीं मिलने वाला। इसमें जो आपको मिलेगा बहुत ही कॉम्पैक्ट और लाइट वेट फील, जिससे आप और भी कंफर्टेबल काम कर पाएंगे। ये जो एक्सपीरियंस गाइज मैं आपको बता रहा हूँ ये मैंने खुद फील किया। पहले मैं कैनन का 6D Mark II use करता था, उसके बाद मैंने R6 लिया और R6 के बाद कैनन का M50 Mark II लिया। तो M50 Mark II में मेरे को काफ़ी जो है अच्छा लगता है, मतलब यूज़ करने में काफ़ी लाइट वेट है, कॉम्पैक्ट है और यूज़ करने में बहुत ज़्यादा ईजी रहता है as compare to DSLR। तो मतलब जो लाइट वेट है वो काफ़ी कमाल का है इस कैमरा में। इसके अलावा वीडियो शूटिंग की बात करूँ तो वीडियो शूटिंग आप कर सकते हैं 4K video 25 frame पर सेकंड की स्पीड पर, जिसपे क्रॉप फैक्टर अप्लाई होगा, यानी कि वीडियो फुल HD mode से जब आप 4K पे शिफ्ट करेंगे तो थोड़ा सा जो है आपका वीडियो क्रॉप होगा, जो कि कोई बात नहीं, क्रॉप फैक्टर तो अप्लाई होता ही है 4K में इन कैमरास में। इसके अलावा गाइज अगर आप फुल HD video shoot करना चाहते हो तो आप फुल HD video 60 frame पर सेकंड की स्पीड पर शूट कर सकते हैं। तो ये तो होगी गाइज ओवरऑल स्पेसिफिकेशन कैनन के M50 Mark II की। इन सभी स्पेसिफिकेशंस के अलावा अगर आप कैनन के M50 Mark II में हाई स्पीड शूटिंग करना चाहते हो तो आप 10 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड पर हाई स्पीड शूटिंग कर सकते हैं, यानी कि एक सेकंड में दस फोटो आप लगातार शूट कर सकते हैं कैनन के M fifty mark two में। तो ये तो होगी ओवरऑल स्पेसिफिकेशन इस कैमरा की, जो कि आप वेबसाइट से भी पढ़ सकते हैं, बट मैंने इसको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर दिया है। अब बात करते हैं सोनी के ए सिक्सटी फोर हंड्रेड की, उसमें देखते हैं क्या क्या स्पेसिफिकेशन हमें देखने को मिलती है। तो ए सिक्सटी फोर हंड्रेड में हमें मिलता है सेम ट्वेंटी फोर मेगापिक्सल का camera, but I S O power जो है इसमें ज़्यादा है। इसमें हम हंड्रेड से लेके थर्टी टू थाउजेंड तक शिफ्ट कर सकते हैं, यानी कि आप ज़्यादा लाइट जो है एम्पलीफाई कर सकते हैं अगर आप लो लाइट सिचुएशन में शूट कर रहे हैं। इसके अलावा अगर मैं हाई स्पीड शूटिंग की बात करूँ तो कैनन के एम फिफ्टी में टेन थी, इसमें इलेवन है, यानी कि एक फ्रेम पर सेकंड ज़्यादा है। आप एक सेकंड में ग्यारह फोटो लगातार ए सिक्सटी फोर हंड्रेड में शूट कर सकते हैं। फोर के वीडियो की बात करें तो इसमें भी सेम फोर के वीडियो 25 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड पर शूट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइज अगर हम फोकस पॉइंट्स की बात करें तो आपको 423 फोकस पॉइंट्स देखने को मिलता है, जो कि कैनन के M fifty mark two से ज्यादा है। 423 फोकस पॉइंट्स में गाइज आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, काफी कमाल के फोकस पॉइंट्स आपको जो है सोनी के सिक्सटी फोर हंड्रेड में देखने को मिलते हैं। तो ये तो होगी गाइज दोनों कैमरास की स्पेसिफिकेशन, जो कि मैंने आपको पढ़ के बता दी और थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर दिया ताकि आपको आइडिया हो जाए कि आपको कैसा कैमरा मिलने वाला है, क्या क्या इसकी स्पेसिफिकेशन है। बट अब आते हैं मेन पॉइंट पर कि दोनों में से बेस्ट कौन सा है। तो देखो गाइज अगर हम प्रैक्टिकली देखें तो हमारे को दोनों कैमराज में 80 से 85% चीज़ें सेम मिलते हैं। क्यों? क्योंकि देखो 24 मेगापिक्सल का सेम कैमरा है, दोनों में सेम एफपीएस है। अगर हम 4K video की बात करें, दोनों 4K video 25 frame पर सेकंड की स्पीड पर शूट कर सकते हैं, दोनों में 4K video recording है। और अगर मैं हाई स्पीड शूटिंग की बात करूँ वो भी जो है ज़्यादा फर्क नहीं है, एक फ्रेम पर सेकंड ज़्यादा जो है सोनी के सिक्सटी फोर हंड्रेड में है, यानी कि कैनन के एम फिफ्टी मार्क टू में आप टेन फ्रेम पर शूट कर सकते हैं, सोनी में इलेवन कर सकते हैं। तो ये तो स्पेसिफिकेशन दोनों कैमरास की ऑलमोस्ट सेम है। इसके अलावा अगर ज़्यादा है सोनी के ए सिक्सटी फोर हंड्रेड में चीज़ें जो ज़्यादा है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो उसमें एक तो I S O ज़्यादा है, आप I S O ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा फोकस पॉइंट ज़्यादा है, जिससे आप ज़्यादा जल्दी जो है सब्जेक्ट पर फोकस करवा पाएंगे और थोड़ी सी बेटर क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी सोनी के ए सिक्सटी फोर हंड्रेड में एज कम्पेयर टू कैनन के एम फिफ्टी मार्क टू में। जो डिटेल्स है वो थोड़ी अच्छी है सोनी के ए सिक्सटी फोर हंड्रेड में। तो ये तो हो गई ए सिक्सटी फोर हंड्रेड की एडवांटेजेस, मतलब कि वो ज़्यादा बढ़िया है इस मामलों में जो कि मैंने आपको बताया। तीन चार फीचर्स जो गाइज मैंने आपको बताए वो ज़्यादा है। अब सवाल ये आता है कि दोनों कैमरा में से लेना कौन सा है। तो गाइज मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ कि आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। मेरा ओपिनियन है, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि मैं अगर आपकी जगह होता तो मैं कौन सा कैमरा लेता। तो गाइज देखो, अगर मैं देखूँ तो एटी परसेंट फीचर्स तो मैंने आपको बताया जैसे कैनन के एम फिफ्टी मार्क टू में है, बट प्राइस जो है वो बहुत फ़र्क है दोनों में। प्राइस जो है कैनन के एम फिफ्टी मार्क टू का ऑलमोस्ट आ रहा है फिफ्टी सेवन थाउजेंड के आसपास, अमेजोन पे मैंने चेक किया था, और जो सोनी का है उसका आ रहा है एटी थ्री थाउजेंड के आसपास, मतलब बीस हज़ार से भी ज़्यादा का फर्क हो गया दोनों कैमराज में। तो गाइज कुछ फीचर्स को अगर मैं नज़रअंदाज करूँ सोनी के सिक्सटी फोर हंड्रेड में, और अगर मैं कैनन का एम फिफ्टी मार्क टू लेता हूँ, मेरे पास बीस हज़ार रुपये या छब्बीस हज़ार रुपये और बचते हैं, जिससे मैं एक लेंस और ले सकता हूँ, एक गिम्बल और ले सकता हूँ, इक्विपमेंट और ले सकता हूँ, मतलब मेरी किट और भी एक्सपेंड होएगी। और, और जो कैनन के एम फिफ्टी मार्क टू में फीचर्स है वो एक बिगिनर के हिसाब से मोर देन इनफ है। One forty three focus points guys बहुत इनफ होते हैं, आप इजीली शूट कर पाएंगे, आप आसानी से जो है सब्जेक्ट पर फोकस करवा पाएंगे और शूट करवा पाएंगे। तो सोनी में जो फोकस पॉइंट्स है वो ज़्यादा नो डाउट, बट 143 भी इनफ होते हैं सब्जेक्ट को शूट कराने के लिए। चाहे बात हो फोटो के मामले में, चाहे बात हो वीडियो के मामले में, मेरे को Canon M fifty mark two इसलिए बेस्ट लगा क्योंकि उसका प्राइस कम है। तो अगर हमारे पैसे बच रहे हैं और हमें सारे फीचर्स ऑलमोस्ट मिल रहे हैं, 85% तक मिल रहे हैं सोनी के a6400 वाले, तो क्यों ना मैं कैनन का M fifty mark two choose करूँ। अगर आपके पास पैसा अच्छा है, अगर आपको बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो नो डाउट सोनी का a6400 ज़्यादा बढ़िया है, बट उसका प्राइस भी तो ज़्यादा है, उसका प्राइस भी ज़्यादा और उसके लेंसेज भी महंगे हैं। अब मुझे मान लो मैं सोनी का a6400 ना लेके कैनन का M50 Mark 2 लेता हूँ, तो मेरे पास कितने सारे ऑप्शंस रहते हैं कैनन के लेंसेज लगाने के, ई एफ माउंट, जो कि मैं आसपास से भी बोरो कर लूँगा क्योंकि कैनन के लेंसेज बहुत कॉमन होते हैं, ईजिली आसपास मिल जाते हैं, बट सोनी के बड़े ही कम मिलते हैं। सोनी के लेंसेज जो है हर एक के पास नहीं होते क्योंकि वो एक्सपेंसिव होते हैं। ये बात गाइज मैं ऑलमोस्ट अपनी वीडियो में कहता हूँ कि सोनी के लेंसेज अच्छे हैं, क्वालिटी बहुत बढ़िया है नो डाउट, बट वो कम मिलते हैं और वो बहुत महंगे भी होते हैं। तो एक बिगिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से कैनन का M fifty mark two मेरे को ज़्यादा बेटर लगा क्योंकि मेरे पैसे भी बच रहे हैं बीस से छब्बीस हज़ार रुपये, जिससे मैं और चीज़ें खरीद सकता हूँ और कुछ सीख सकता हूँ और मैं ज़्यादा एक्सपेंशन कर सकता हूँ। अगर दोनों कैमराज में ज़्यादा फर्क होता, दोनों कैमराज में ये होता कि हाँ फोर के, मान लो Canon M fifty mark two में मेरे को फोर के नहीं मिलता और उसमें मिलता, तो मैं सोचता एक बारी में, बट दोनों में फोर के और दोनों की क्वालिटी में इतना भी ज़्यादा फर्क नहीं है कि बीस से छब्बीस हज़ार में और लगा के सोनी का a6400 लूँ। तो कैनन का M fifty mark two is a very very good option, बहुत अच्छा ऑप्शन है। क्योंकि गाइस अगर मैं सोनी का a6400 लेता हूँ तो मैं एक किट लेंस से कितना ही शूट कर लूँगा, चाहे बात हो फोटोग्राफी की, चाहे बात हो वीडियो की। मेरे को और लेंसेज तो चाहिए सीखने के लिए, चाहे वो प्राइम लेंस, जूम लेंस या फिर वाइड एंगल लेंस, कोई तो लेंस लूँगा मैं थोड़े टाइम में ही सही। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो है कैनन का M fifty mark two मेरे को ज़्यादा बढ़िया लगा। हाँ, अगर मेरे को पैसों की दिक्कत नहीं होती है, मैं एक बिगिनर और मेरे को पैसों की प्रॉब्लम नहीं है कि मेरे को चाहे एक लाख लगाना पड़े, तो मैं सोनी प्रेफर करता। तो कंक्लूजन बहुत क्लियर है, बहुत ज़्यादा क्लियर है। अगर आपको बजट बहुत टाइट है, आपका बजट फिक्स है, तो आप चूज़ करें कैनन का M fifty mark two. अगर आपको फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए तो काफ़ी बढ़िया है कैनन का M fifty mark two. और अगर आपको पैसों की कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने लेंसेज ईजिली खरीद सकते हैं सारे, तो सोनी का a6400 एक बढ़िया ऑप्शन है, क्योंकि सोनी के लेंसेज आपको खरीदने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है अगर आप खुद से अर्न करके ले रहे हैं तो। अच्छा गाइज, अगर आप कैनन के M fifty mark two का इमेज टेस्ट देखना चाहते हैं तो मैंने इस कैमरा का हैंड्स ऑन और टेस्ट भी कर रखा है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इन दोनों कैमरास के जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप दोनों कैमरा वहां से खरीद सकते हैं, आपका टाइम बच जाएगा, अमेजोन से सीधा परचेज कर सकते हैं। एंड हाँ, एक बात मैं और क्लियर कर दूं गाइज, जो कैनन का M fifty mark two है उसका व्यू फाइंडर जो है वो सेंटर में है। इससे क्या फ़र्क पड़ता है गाइज, जब हम एक DSLR से कैनन के M fifty mark two mirrorless पे शिफ्ट होते हैं तो हमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। ये प्रैक्टिकली बता रहा हूँ जो मैंने फेस किया। बट अगर हम DSLR से सोनी के a6400 पर शिफ्ट करते हैं तो हमें शुरू में एक दो महीने बड़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि उसका व्यू फाइंडर एक तरफ है, यानी कि इस तरफ है, जो सेंटर पॉइंट में वहाँ नहीं है। तो वहाँ हमें थोड़ा सा आदत पड़ी होती है कि सेंटर से देखने की, बट वो है बिल्कुल इस तरफ, तो वो थोड़ा जो है मेरे को ड्रॉबैक लगता है उस चीज़ का, बट ठीक है वो धीरे धीरे आदत पड़ जाती है, इतना भी बड़ा ड्रॉबैक नहीं है। इसके अलावा कैनन के M fifty mark two में और भी अच्छे अच्छे फीचर्स मेरे को लगते हैं, जैसे कि वर्टिकल मोड, ऑन स्क्रीन जो है उसमें रिकॉर्डिंग बटन है। एंड हाँ, छोटे मोटे फीचर्स जो है वो मैंने नज़रअंदाज किए दोनों कैमरास के, क्योंकि मैं मेन फीचर्स को लेके कंसिडर कर रहा था। और भी बहुत सारे फीचर्स है दोनों में, जैसे कि face tracking, eye tracking, I know बहुत सारे फीचर्स है। बट गाइस जो मेन स्पेसिफिकेशंस है ना, मैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ कि दोनों में से कौन सा कैमरा बढ़िया है। बाकी और भी फीचर्स तो उन कैमरा में ऑब्वियसली है ही है। तो ठीक है गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में।